नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali. Awakening Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक व्यक्ति के तीन मित्र थे। पहला सदैव साथ देता था, दूसरा सुबह शाम मिलता, तीसरा बहुत दिनों के बाद मिलता था। एक दिन उस व्यक्ति को कोर्ट कचहरी की कोई मुसीबत आ गई। अदालत में किसी काम के वश किसी को गवाह बनाकर लेकर जाना था। तब वो पहले मित्र को सारा वृतांत बताता है, सारी बात बताता है, जिस पर पहला मित्र कहता है, माफ करना दोस्त, मुझे तो आज फुर्सत ही नहीं है। तब वह कहता है कि मुसीबत के समय तुमने मुझे इनकार कर दिया है, याद रखना। फिर वो दूसरे मित्र के पास गया। दूसरा मित्र कहता है, मैं जाऊंगा, मेरी एक शर्त है कि मैं सिर्फ अदालत के दरवाजे तक जाऊंगा, उसके अंदर नहीं जाऊंगा। तब वो बोला, बाहर के लिए तो भाई मैं ही बहुत हूं, मुझे तो अंदर गवाह चाहिए। फिर तीसरा उसकी समस्या सुनकर तुरंत उसके साथ चल देता है। अब आप सोच रहे होंगे कि वो तीन मित्र कौन है, तो चलिए आपको सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं इस कथा का सार। हर व्यक्ति के तीन मित्र होते हैं। पहला अपना शरीर, जहां हम जाएंगे वो हमारे साथ चलेगा। दूसरा शरीर के संबंधित, जैसे पेरेंट्स, माता पिता, भाई बहन, परिवार के लोग, सुबह दोपहर शाम कभी कभार मिल ही लेते हैं। और तीसरा मित्र है हमारे कर्म, जो सदा ही साथ जाते हैं। अब आप सोचिए कि आत्मा जब शरीर छोड़कर धर्मराज के अदालत में जाती है, उस समय शरीर रूपी पहला मित्र एक कदम भी आगे नहीं चलता है, क्योंकि शरीर तो नश्वर है, जला दिया जाता है, वो साथ नहीं देता है, जैसा कि पहले मित्र ने साथ नहीं दिया। दूसरा मित्र संबंधित जो लोग हैं, हमारे सगे संबंधी, शमशान घाट तक तो आएंगे, लेकिन साथ थोड़ी परलोक से जाएंगे। अदालत के दरवाजे पर वो जाने के लिए राजी हुआ कि मैं वहां तक जाऊंगा, अंदर नहीं जाऊंगा। और तीसरा है आपके कर्म, कर्म जो सदा ही आपके साथ जाते हैं, चाहे अच्छे हों या बुरे हों। अगर हमारे कर्म, अगर हमारे कर्म सदा हमारे साथ चलते हैं तो हमको अपने कर्म पर ध्यान देना होगा। अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो किसी भी अदालत में जाने की जरूरत नहीं होगी। धर्मराज भी हमारे लिए स्वर्ग का दरवाजा खोल देंगे। क्या सीख मिलती है कि कर्म ही हमारे जीवन का असली धन है। सदकर्म ही हमें जीवन पर्यंत और मरणोपरांत मोक्षदायक होंगे। इसलिए हमेशा अच्छे बोलिए, अच्छे कर्म करिए, अच्छी प्लानिंग करिए। जब आप बुरा करोगे ही नहीं तो आपको कभी डर नहीं लगेगा, कभी आपको घबराहट, बेचैनी, चिंता ये कभी नहीं होगी। और सत्य का साथ दोगे तो जीत आपकी लेट हो सकती है, पर होगी जरूर। उम्मीद है प्रिय साथियों कि Awakening Mantra की ये स्टोरी आपको जरूर रास आई होगी। बहुत लोग कहते हैं कि हम खाली हाथ आए थे, खाली आ जाएंगे। ये सच नहीं है। हम कर्म भाग्य लेकर आए थे और कर्म लेकर जाएंगे। इसलिए याद रखिएगा, यह कहानी आपके जीवन की ही है।